इश्क की जिन्दा निशानी है ये सदियों पुरानी कहानी है ये ताज महल की बाँ जबानी है ये कहानी है ये निशानी है ये इश्क की जिन्दा निशानी है ये सदियों पुरानी कहानी है ये ताज महल की बाँ जबानी है ये कहानी है ये निशानी है ये दिल से आगे एक दिल में ला, अल्लाह का करम भी तो था एक दो जे में ही पालिया, उन दो दिलों ने अपना खुदा खुशनों मात दोनों जहां, क्या जमीन, क्या आसमा इश्क की जिंदा निशानी है ये, सद्यों पुरानी कहानी है ये ताज में हैं के वांजवानी है ये, कहानी है ये, निशानी है ये जिंदगी और जवानी, दौलत और शहुरत ये सब वक्त के बहाव में पहचाते हैं बादशाही ताकत के आधी तुफान कुछ तेर में ही डूपते सुरज के उजाले की तरह कुम हो जाते हैं हीरे, मोती और जवाहराद लुटाने वालों को भी रंगीन इंद्रधनुष की किर्णों की तरह बिखर जाने दो सिर्फ यही एक आंसों की बूंद ये ताज महल रहती दुनिया तक हमेशा चमकता रहे साल था सोला सो साथ जो की बड़ी तब्दीली का वक्त बनने वाला था हिंदुस्तान मुगल सल्तनत के मातहत चैन की सांस ले रहा था शाही मीना बाजार में एक अजीब वाक्या हुआ यहां उचे शाही खरानों की लोग सरूरत की चीज़ें खरीदते थे दर्बार के सभी अमीर और शाही बहु बेटियां दुकानों के आसपास चुट जाते थे ये मिलने चुलने का एक मौका था खुर्रम वहिष्ट में खुशामदीद ये तो इन पर्दा नशीनों को एक नजर देखने का छोटा सा नजराना है ठीक कहते हो आसफ ये वाकई इस जगे होने का वाजिब नजराना है हमारी जंगी तालीम के दौरान तो सिर्फ उस सहल से पैसलार और सिनपती ही दिखे जिन्होंने हमें जंग करना तो सिखाया दिल फटह करना नहीं सिखाया ये सच नहीं है मैं जानता हूं हसिनाय तुमें देखते ही तुम पर फिदा हो जाती है वो तुम पर जान नुचावर करती है और तुम उने देखते तक नहीं कुछ दिर दिल बहला के वक्त काटने में क्या बुराई है जो हसिनाय आसानी से हम पर फिदा होती हैं वो और उपर भी तो हो सकती है आसिफ हमें ये हलका पन पसंद नहीं हमारे खौबों की मलका इस जहान में शायद आई ही नहीं जो खुद की इस्जत करे जो फरिष्टे की तरह मासूम हो और हमसे तहे दिल से इश करें उसे जिद्दगी की बाहरी तड़क भड़क से कोई लगाव ना हो ऐसी होगी जिसे हम दिल देंगे तब तो इत्मिनान रखो मेरे दोस्त तुम्हारा दिल तुम्हारे पास ही रहेगा शायद तुम ठीक कहते हो हम फरिष्टे की तलाश में हैं और फरिष्टे जन्ना पर रहते हैं जमी पर नहीं खुदा हाफिस इतना खुबसूरत है अफसोस की ये शहजादा नहीं या अला हमें मुआफ कर दीजी हम तो अपनी सहेलियों को मार रहे थे कोई बात नहीं चोट हमें लगी है तो हम भी आपके दोस्त हुए हमें होश में वापस लाने का बहुत बहुत शुक्रिया हम बहुत शर्मिंदा हैं दर्थ हो रहा है ना जरा भी नहीं अरे है कैसे नहीं तुम्हारे जख्म पर हमें पट्टी बाननी पड़ेगी वरना ये बिलकुल भी महफूज नहीं रहेगा कभी कभी छोटा सा जख्म ज बहुत कीमती है तुम्हारे जैसा आमसेपाही से खरीबने की सोच भी नहीं सकता हम तुम्हें तफ़े में दे देंगे बहुत बहुत शुक्रिया पर हम इतना कीमती तफ़ा नहीं ले सकते देखोगा तुमने इसे नहीं लिया, तो हम समझेंगे कि तुमने हमें मौफ नहीं किया अगर इससे आपको खुशी होगी, तो हम इस तौफे को हमेशा अपने पास रखेंगे शुक्रिया हमारा फरिष्टा हमारे लिए जमी पर आ गया कर दो हम करेंगे पिम पर इससे आपको एसा रे만 कर दो हम थादकी को बादको beside हम रहीं हो हम Är that तुमने वर सकाल कर दो कर दो दो खुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ यह सी Matsya है म programmes है आस्रिकम artık हमारे फरिष्टी की कोई ख़वर बेहतर होगा तुम उसे भोल birlikte वो तुम्हारे जैसे मामुली सिपाही की पहुच के बाहर है हमारी पहुच के बाहर क्यों बताओ भी कौन है वो मैं सिर्फ इतना ही कहूंगा जान प्यारी है तो उसे भूल जाओ आसिफ अगर वो न मिली तो तो जिन्दगी का क्या करोंगा इतना बतादो कि है कौन मैंने कर तुम्हारी इतने हिम्मत कि तुम उसके खाब देखो तुम्हें इसका कोई हक नहीं एक सिपाही को भी महब्बत करने का हाग है हाँ शायद तुम ठीक कहते हो वैसे वो हर सुबह उस्ताद अली खान को सुनने जाती है तुम उस्ते वहां मिल सकते हो शुक्रिया मेरे दोस्त तुम्हारा यह ऐसान कभी नहीं चुका पाऊंगा लेकिन उस्ताद अली खान के यहां तो कई लोग होंगे फिक्र मत करो वह सूर मत पीत जाने का बिसबरी से इंतिजार होगा उकता हुआ सूरज अपने साथ हमारे फरिष्टे को जमी पर लाएगा हुआ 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 आदा वर्स है कितनी हैरानी की बात है आप यहां जी क्या इत्तफाक है मुझे तो यकीन नहीं होता कि एक सिपाही मोसीकी से शौक रखता है क्या आप किसी को गिरफतार करने आये हैं नहीं कता ही नहीं मौसीकी तो हमारी रूह में है वाकई वैसे सिपाही और फनकार में तो एक चासा कुछ भी नहीं होता मैं पेशे से सिपाही हूँ पर पैदाशी फनकार मेरा खांदान फन की कदर करता है दरसल जब मैं बहुत छोटा था ना तब मौसीकी सीखा करता था सितार अच्छा बजा लेता हूं मौसीकी तो मेरे खून में है हमें यकीन नहीं होता हमने तो सितार सीखने की कितनी कोशिश की पर अभी तक सीख नहीं पाए आपने उस्ताद गलत चुना होगा अगर आप मुझे मौका दे तो मैं आपको अच्छी तरह सिखा सकता हूं मौसीकी वो फन है जो चस्पात को सबा देती है आपसे सितार सीख कर मुझे खुशी होगी अगर आप वाकई इतने काबल हैं मुझे माफ कीजिए आपके जखम के बारे में पूछना भूली गई ओ अब बैतर है मुझे तो ठीक नहीं लगता आप हकीम साहब के पास नहीं गए बिल्कुल क्या था उन्होंने कहा कि जखम बरने में वक्त लगेगा पर निशान जिन्दगी भर रहेगा यकीन आपके हकीम काबिल नहीं है हमारे खरका बनाओव अमरहम लगाने से तो निशान भी मिठ जाता है तो ठीक है यह तै रहा मैं आपको सितार सिखाऊंगा और आप बदले में मेरा जखम ठीक करेंगी ठीक है तो देखते हैं हम बहतर हकीम है या आप बहतर फनकार आईए फिलाल उस्ताजी की हुजूर में चले जानते हुमें कौन सारा गारा था जानते हुमें कौन सारा गारा था? जी नहीं पर जन्नत से आई अजान लग रहा था इन्होंने बिल्कुल सही फर्माया वो जन्नत की तस्वीर थी आप राग भैरवी का रहे थे वाँ तुम खुदा के प्यारे हो इतनी कम उम्र में मुश्टकी से इतना लगाओ काबिले तारीफ है मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हैं खुदा तुम्हारी हर तमन्ना पूरी करें उस्ताद साहब मैं जानना चाहती हूं मौसी की क्या होती है? मौसी की सब कुछ है ये जजबात है ये इबादत है खुदा की लौ है ये जरिया है उसके पास पहुचने का और इन सबसे जादा मौसी की इश्क है और इश्क? इश्क में मरना इश्क में जीना इश्क का दामन छोड तभीना इश्क क्या है इश्क विबादत है इश्क है इमान इश्क है इश्क विबाद इश्क विबादत है इश्क विबादत है इश्क विबादत है इश्क विबादत है इश्क मुसाफ है इश्क छिपा है इश्क हजाद है इश्क विबादत है इश्क का जादू सदियों बुराँ इश्क वे गुल खिलते है या दिल हो जाते मीराँ वैसे हम कितनी जल्दी सिता सीखना शुरू कर सकते हैं चाहें तो कल से मरहम लाना मत भूलियेगा मैं कल शाही बाग में आपका इंतिजार करूंगा कितनी जल्दी आपका करूंगा मैं आपका अबूंगा प्रस्ती कितने रख़ते के लगोंते लग Keंवा मैं कृंगा नफजड़ती आपका अपका प्रता प्रता कर दो कर दो कर दो कर दो कि यकीन नहीं होता हमें अंदाजा नहीं था आप इतने हुनर मंध हैं हुनर कदरदान के सामने ही दिखाया जाता है एक मामूली सिपाही बने रहने के लिए आप पैदा नहीं हुए हमारी बहुत जान पहचान है हम आपको शाही दरबार में नुमाईश करने का मौका दलवा सकते हैं महरबानी पर यह मेरा मकसद नहीं मैं सर्फ सचे कदरदानों के सामने ही बजाता हूं आहिए आपके सितार की तालीम शुरू करें यह तार सा है यही शुरुवात है वो तो ठीक है पर यह तो बताईए कि एक तार से दूसरे तार पर उंगलिया कैसे जाती हैं बहुत आसान है आप सिर्फ मेरे हाथ के साथ साथ चलिए साथ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो। पता नहीं हमें क्या हो गया यहान ही नहीं लग रहा सिर्फ उनका ही खयाल आता है बस उन्हीं की याद आती है यह तो हो नहीं था हमारी यही तक्तिर है हम तुम्हें दिल और जान से चाहते हैं तुम हमारी सब कुछ हो हमेशा हमारे साथ रहना हमारे सिपाही हमारी रूह में हो तुम हम मरते दम तक साथ रहेंगे और तुम भी वादा करो कि हमसे कभी जुदा नहीं होगी कभी जुदा नहीं होगी पर कल हमें तुमसे जुदा होना होगा हम अपने घरवालों के साथ पहाड़ों पर जा रहे हैं ऐसा मत करना, इस जुदाई में हम दिवाने हो जाएंगे तुम्हारी आवाद सुने बगार तुम्हारी आखों में अपने लिए महबत देखे बगार हमारी जान हमसे जुदा हो जाएगी ऐसा मत कहिए हमने बहुत कोशिश की पर हमारे घरवाले हमें अकेला नहीं छोड़ते हम समझते हैं पर वादा करो कि तुम जल्दी लोटाओगी आखरी बार हम तुम्हें जोदा होने दे रहें तुम दूर रहोगी पर तुम्हारी महबत हमेशा हमारे साथ रहेगी बहुता कि पर गमारे रहे टुम्हें तुम्हें जोड़ते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर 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 कितनी प्यारी पत्तिया हैं हम अपने प्यार के लिए ज़रूर ले जाएंगे अर्चुमंद कि अर्चुमंद कि व्यार के भी क कान使 you प्यारि छुड़ियो कि अर्चुमंद ढुड़िय Mont आ座 किower अर्चुमंत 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 खुदा हमारे महभूब को हमारे पास भेजने का शुक्रिया मुझे अब तुमसे और कुछ नहीं चाहिए हमसे यह जुदाई बरदाश्ट नहीं हुई चाहे तुम दूसरी दुनिया में चली जाओ हम वहां भी तुम्हारे साथ आएं आपकी महभूबत ने हमारी किसमत जगा दी आपके बगएर हम बहुत उदास थे पर एक बात बताईए आपको कैसे पता चला हम यह अकेले घुम रहे हैं हमें नहीं मालूम था हमने सोचा पूरी वादी छान कर आपको ढोड़ निकालेंगे हम इस नदी के किनारे आपकी या हमने पिछले जनम में जरूर कुछ अच्छा किया होगा जो इस जनम में हमें आपकी महभबत मिली महभबत खुदा की देन है इस जहां की कोई ताकत तुम्हें हमसे जुदा नहीं कर सकती हमें आपकी बहुत फिक्र है हमें माफ कर दीजे हमने अपने बारे में सच्चा ही छिपाई है वो ये कि हमारा खांदान मुल्क के सबसे उचे लोगों में से है हमारे वालत है आसफ खान वजीर आजम और बुवा है मलिका नूर जहां हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता अगर तुम किसी किसान की बेटी होती तो भी हम तुमसे इतनी मुहबत करते हमारी रूह मिल चुकी है और यही सच्चाई है सियासत और दौलत हमारे लिए बेमा अगरे खुज़ा नहीं है खुदा के प्यारे ही इश्क में कुर्बान होते हैं अर्चुमंद क्या तुम इस सिपाही से निकाह करोगी आपका हुक्म सर आखों पर अब यह कदम वापस नहीं जा सकते आप हमारी जिंदगी है हमारी किस्मत है हम आपके लिए ही बने हैं अर्चुमंद हमें उनसे इतनी महबबत है कि उनका खयाल हमें सोने भी नहीं देता काश हमारे दिल बर हमारे पास होते में आपने यादखिया और हम आजर है यह क्या गजब कर रहे हैं पता है कितनी मुसीबत में फंच जाएंगी आप खुदा के लिए चले जाए हम आपसे सुबो मिलेंगे हम सुबह टक इंजा हम तब तक नहीं जाएंगे जब तक तुम साथ नहीं चलती ये रात तुम्हारे साथ खेल उठेगी हमारे दिलबर को इंकार करना अतना मुश्किल क्यों है हम आपके साथ जाएंगे अगर आपको इससे खुशी मिलती है आफरीन, बेंतिहा सुकून, ताजो तख्त हासल करके भी किसी को इतनी खुशी नहीं मिली होगी ताजो तख्त से आपका क्या तालुक? अगर होता तो भी वह खुशी छोड़ देता कल हमारा क्या होगा? यह सोचकर भी डर लगता है कल के बारे में मत सोचो अरजमंद कल का आने वाला तूफान आज की खुबसूरती से छोट रहा है खुर्रम, हम यह बौर कुछ भी नहीं चाहिए यह खुदा आपा जाण आखिर इसका गुनाह क्या है? इस खलीज ने सबसे बड़ा गुनाह किया है जो जो इसने शाही खांदान से रिष्टा जोड़ने की बात सोची इस भस्ता की हिम्मत कैसे हुई शाही खांदान की पेटियों की तरफ देखने की भी अपा जान, खुदा के लिए बस, हमें तुम्हारी राय की जरूरत नहीं इसकी हालत देखकर कोई आम आदमी शाही खांदान के खयाल से भी दूर रहेगा इन कमबख्तों को इनकी सही जगत दिखाने का यही तरीका है ओ, अच्छा, हमने तो सोचा था उंचे लोग उंचा बरताब करते हैं या, खुदा, इसे कब समझाएगी, अभी तर बच्पना नहीं किया हमने कहा था न, खुर्रम, हमारे अपा कभी नहीं समझेंगे उन्हें तो मुहपत के माइने ही नहीं मालूम ये घर छोड़ कर ही हम तुम्हारे साथ रह सकते हैं करते हैं हमारा फरिष्टर रो क्यों रहा है हमारे अबब कभी राजी नहीं होंगे कल राथ ही हमने गरीब पर अबबा के हुकम से जुल्म होते देखा उसका जुर्म सिर्फ इतना था कि उसने उचे खांदार की लड़की से महुबत की उस गरीब का सब को छीन लिया गया हमारे अबब सिवा को प्यार करने वालों से कोई हंदर्दी नहीं अब इसके सिवा कोई रास्ता नहीं हम अपना घर छोड़कर आपके साथ घर बसाने आये हैं आपकी महबत पाकर हम खुशकिसमत हो गये लेकिन जाने से पहले हम अपने वालिद से मिलकर उनकी दुआएं लेना चाहते है हमारे वालिद बहुत तजर्बिकार है हो सकता है कि वो हमारी बातें अच्छी तरह से समझ सके लगता है आप अपने वालिद को बिलकुल नहीं चाहते तभी तो उनकी जान पर खत्रा मोल ले रहे हैं उन्हें किरफतार करके दरदर का भिकारी बना दिया जाएगा अगर यह पता है तो हमसे बेपनाह मुअपत करती हो हम पर यखीन रखो हमारा वादा है कोई तुम्हें हमसे जुता नहीं कर सकता अगर आप हमसे हमारी जान भी मांगे तो बेशक हम बिना हिजक क्यूं ही दे देंगे चाहे कुछ भी हो जाए हर हाल में हम आपके साथ ही रहेंगे यह रास्ता तो आगरा जाता है यह आपके अब्बा वहार रहते हैं हाँ वही रहते है रुकिये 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 आगे मत पढ़ियेगा क्यों यह राश शाही दर्बार को जाती है हमारे अब्बा वही काम करते है क्या वहां क्या दर्बान है नहीं वो नहीं क्या आपको नहीं लगता कि उन से उनके घर पर ही मिलना बहतर होगा घर पर कमी होते हैं यहीं मिलना बहतर होगा खुदा के लिए वापस चलिए हमारे अबबाजान ने देख लिया तो सजाए मौत दे देंगे वो देखते हैं तो दो आज नहीं तो कल उन्हें पता चली जाएगा मौत के वक्त अगर तुम्हारा साथ हो तो कोई तकलीफ नहीं हुर्म होश से काम लीजे जान देने से क्या मिलेगा पहले निकाह कर लेना चाहिए नहीं अगर हम पर यकीन है तो आप पर तो यकीन आपकी जांद को खत्रा बर्दाश्ट नहीं अख हमने कहा था न यहां आना खतरनाक है हमारी कोई नहीं सुनेगा बेखाफ रहो देखते हैं क्या होता है कि खुशाम दीध हमारे फर्जन हिंदुस्तान के होने वाले बाद्श्या अब हम आपको आपकी होने वाली बहुत से मिलाना चाहते हैं यह हिंदुस्तान की मलिका होगी माफी चाहेंगे आपको पहले नहीं बताया लोग हमारी मुहबबत को छूट समझते अगर हम होने वाले बाद्शा बनकर आपसे मुहबबत करते हमारे अबबजान ने सबको ताकीद दी थी कि हमारी असलियत जाहिर नहों जिससे हम भी एक मामूली सिपाही की जिन्दगी जीएं तभी हम आम लोगों की तकलीफें समझ सकेंगे और ये कसम सर्फ शेहनशाह ही खत्म कर सकते थे हमने माफ किया हमें अच्छा लगा कि हमने मामूली सिपाही के रूप में आपसे मौबबत की हम आप दोनों को दिलो जान से दुआ देते हैं एक दूसरे के साथ तुमारी जिन्दगी खुशनवा हो तुमारे वालिद कौन है मेरी बच्ची आसफ खान आपकी वजीर आजम आसफ आसफ खान आपको ये सिपाही दामाद को बूल है हम शेहनशाय आलम को क्या जवाब दें हमारे पास लफ्स नहीं है हम इस दुनिया के सबसे खुशकिसमत इनसान है जिसे इतनी खुशिया मिल गई मलिकाय आलम आपके लिए खुशखवरी है खुर्रम अर्जुमंद को अपनी बेगम बनाना चाहते है हमने वो खबर सुन ली है पर हमें अफसोस है कि हिंदुस्तान की शेहनशाह अपना वादा इतनी जल्दी भूल गय हम समझे नहीं आप कहना क्या चाहती है अगर बादशाह हमें इजासत दें तो हम याद दिलाना चाहेंगे कि हमारे निकाह के वक्त आपने ये वादा किया था कि हमारी पहली शादी के उलाद को आप अपनी ही उलाद समझेंगे हमें अपना वादा बिलकुल याद है जवाब दीजी हमने कब उसे बुलाया हमने हमेशा उसे अपनी बच्ची समझा बेशक समझा है पर आपका ये फैसला हमें कुछ और ही दिखाता है आप कहना क्या चाहती है लाडली की सारी तमन्नाए हमने पूरी की है आज भी हमारा सब कुछ उसी का है तो खुर्रम उसे दे दीजी वो खुर्रम से निकाह करके मलिकाय हिंदुस्तान बनना चाहती है क्या आपने हमें पहले क्यों नहीं बताया अब इस फैसले के बाद आप हमें ये बता रही है हमें ये बहुत पहले बताना चाहिए था अब देर हुच चुकी है हमने कई बार कोशिश की बहुत सुचा लेकिन मैकशी और अफीम की लद की वज़स से आप कुछ आप कुछ नहीं नहीं जाते थी आपने तो मुश्किल खड़ी कर दी हमने भरे दर्बार में उन्हें दुआई दी हैं हम वादा खिलाफी नहीं कर सकते आपको अपना एक वादा तो तोड़ नहीं होगा मेरे सर्ताच आप हमसे क्या वादा तोड़ देंगे हमने ताजंद की आपकी खिद्मत किये हुजूर अपनी हर सांस आपके मुल्क की देखरेक में हमने लगा दी है सरकार जिससे आप हमेशा अपना दिल बहला सकें हमने कब इंकार किया पर ये बताए खुर्रम ने हमारा क्या बिगाड़ा है हम उसकी मुहबत उससे कैसे छीने क्या आपको खुर्रम की इरादे दोखले नहीं लगते वो कैसे बिना आपकी राय और बिना आपसे इजासत लिए उससे शाही दरबार में लिया आया लड़की को आपसे मुखातिब कर दिया और आपको हां कहने के सिवा कोई रास्ता न दिया हमने भी खुर्रम से प्यार किया उसकी ताजबुशी के खुआप देखिये हमने पर हमें भी उसने इस बारे में कुछ नहीं बताया लाड़ली का क्या होगा उसे हमारे पहले ने कहा कि आुलाद होने की सजा मत दीजिए अब बादशेय सलामत जो ठीक समझें फैसला करें आप ठीक कहती है आप से वादा तोड़ना गुना है हम खुर्रम से बात करके उसे समझाएंगे पर अगर उसने आपकी राए ना मानी तो अगर बाप समझ कर राय ना भी माने तो हिंदुस्तान के शेहनशा का हुक्म तो मानना ही पड़ेगा फिक्र मत कीजिए आपका खुआप पूरा होगा खुदा ने महरबानी की कि अब हमारे बीच कोई नहीं आ सकता आपने आज तक हमसे बहुत जूट बोला है अब कसम खाये कि कभी जूट नहीं बोलेंगे माफी चाहते हैं हमें लगा हमारी असलियत हमारे बीच दूरी पैदा कर देगे ठीक कहां आपने हमें पता होता आप शहजादे हैं तो हमें लगता कि आप हमसे दिल बहला रहे हैं हमें मालूम है कि शाही खांधानों के बारे में लोगों की राय अच्छी नहीं वैसे ताट कहीं तो हमें हमेशा शाही लोग बहुत चालाग लगते हैं हमारे अबबबा मलिका-णूरजहां के सगे भाई हैं फिर भी दुनों में बहुत दूरी हैं हम खुद भी शाही महलों की जिन्दगी से वाग कई दूर रहना पसंद करते हैं किसे पता था कि आप अपना दिल लिनी महलों के शहजादे को दे देंगी ऐसा लगता है कि किसमत को यही मन्जूर है आपके साथ पूरी जिन्दगी बिताने के खयाल से ही हम खुदा के शुक्र गुजार हो जाते हैं हम आपको हमेशा खुश रखेंगे कभी आपका दिल नहीं दुखाएंगे हमेशा आपकी हर तमन्ना चाहे वो जो भी हो पूरी करेंगे पूरी जिन्दगी में सिर्फ एक ही ऐसी तमन्ना होगी, जो हम सही वक्त पर बताएंगे। आपकी तमन्ना पूरी होगी, चाहे हमारे खून का आखरी कत्रा, या खजाने की आखरी महर भी उसमें लग जाये। आओ, अर्जुमन तमसे मिलकर बहुत अच्छा लगता है पर हम इतना कम मिलते हैं और शाहिदरबार के इन जाहिल सियासदारों के बीच, जिनमें रत्ती भर भी दानिशमंदी या खुश मिजाजी नहीं है, ऐसे रूखे लोगों के बीच जब तुम आती हो तो लगता है जैस अपना चाहते हैं पर तुम समझ सकती हो है ना? जी समझती हूँ. जब से तुम पैदा होई हो, हमने तुम्हें अपना ही समझा है, बिल्कुल अपनी ही अउलाद जैसा. हम जानते हैं हर लड़की को मा की ज़रूरत होती है, और हम चाहते हैं कि हम दुनों बहुत अच्छे दोस्त बने, बहुत करीबी दोस्त. तुम्हें हम पर यकीन है ना? जी है. सुनो, आज हम तुमसे बहुत जरूरी मसले पर कुछ बात करना चाहते हैं, अर्चुमन. अच्छा बताओ, क्या तुम खुरम को चाहती हो? जवाब दो हमें? चाहती हूं. या तुम्हें सिर्फ मल्लीका बनने की खौहिश है? जी नहीं, मुझे इसकी कोई चाह नहीं है. कमाल है, अजीब बात है. अगर ये वज़ा होती तो हम समझ जाते पर अब समझ नहीं पा रहे हैं. वाकई महबत करती हो? जी. वो भी चाहता है तुम्हें? जी. यानि तुम उसे नुकसान नहीं पहुचाना चाहोगी, क्यों? नहीं. और फिर भी, फिर भी तुम ये खतरनाक रास्ता इख्तियार करना चाहती हो, जो उसे बतकिस्मती और परिशानी के सिवा कुछ नहीं देगा. ऐसा क्यों करना चाहती हो तुम? मैं समझी नहीं. ऐसा क्यों होगा? उन्होंने क्या गुना किया है? उसने कुछ नहीं किया, मेरी बच्ची. तुमने किया है. सिर्फ तुमने. उन लोगों को हम कभी-कभी बहुत तकलीफ देते हैं, जिन्हें महुपत करते हैं. हम ऐसा कभी नहीं करेंगे? मैं जानती हूं नहीं करोगी. देखो, खुर्रम की मनसिल तैय है. रास्ती में आया कोई भी बदलाव, उसके लिए दर्पनाक साबित हो सकता है. पर वो तुम्हें चाहता है. उसे साफ नजर नहीं आ रहा, वो सोच नहीं पा रहा. और इसलिए तुम्हें अर्जुमन सिर्फ तुम्हें ये करना पड़ेगा. तुम्हें उसे तबाही से बचाने के सिम्मेदारी लेने ही पड़ेगी, अर्जुमन. और इसके लिए हम तुम्हारी कोई भी आर्जु पूरी करेंगे. आप मुझे क्या देंगी? आप तो खुद मेरी मदद मांग रही हैं. लैडली? लैडली, फिक्र मत करो, तुम्हें खुर्रम से निकाह करोगी और हिंदुस्तान की मल लिकाबनोगी. पर खुर्रम तो सिर्फ अर्जुमन से इश्क करते हैं. खुर्रम के इश्क की हमें कोई परवा नहीं, लेकिन निकाह वो तुम ही से करेगा. खुर्रम जानता है उसे हमसे मिलने आज यहां आना है, पर जब वो आएगा तो तुम उसे मिलोगी, मैं नहीं. अपने अदाओं से उसका दिल जीत लेना, मेरी बच्ची. आज उसे हमेशा के लिए काबू कर लेना. लाडली बेगम, मलिका साहिवा कहा है? वो मस्रूफ है. उनसे कहिएगा हम बाद में आएंगे. पर हमें आपसे बात करनी है. आप हमसे क्या बात करना चाहते हैं लाडली बेगम? हमें बेगम बुलाते हैं, बेगम बीवी को कहते हैं, पर आप समझते ही नहीं. लाडली, हमारी बात सुनिए. सुन तो रहे हैं. देखिए, आपको जो चाहिए, उसके लिए हमारी जरूरत नहीं है. हम किसी और से महबत करते हैं. उसमें ऐसा क्या है जो मुझ में नहीं? अब जान आपने हमें याद किया क्या हुक्म है हमारे लिए है हमने तुम्हें अपने लखते जिगर और हिंद्रस्तान के वली एहद की हैसियत से बुलाया है इस नाते तुम्हारे भी कुछ फर्ज बनते हैं खुरम हम समझ नहीं पा रहे हम मुल्क के लिए अपने फर्ज बखो भी निभाते है हाँ फर्ज तो तुम निभाते ही हो पर बादशा की तरफ भी तो तुम्हारे अदब बनते हैं मुझे बताईए कि मैं बादशा के अदब क को कैसे भूला आप वली एहद हैं आप सिर्व महबत के लिए निकाह नहीं कर सकते हैं शेहन्शाहों के निकाह से रुत्मा और सियासत बढ़ने चाहिए हमने आपकी काभियत पर यकीन करके आपको वली एहद बनाया हमारी ही वज़ा से आप इस अजीम मुल्के होने वाले बादश्याह हैं और आपकी बेगम होने वाली मलिका आप कहना क्या चाहते हैं अर्जुमंद अच्छी है पर हमारी राय में वो मलिकाय हिंद बनने लायक नहीं दर्बार में के आपकी दुआएं फरेब थी जूटी थी आपको भी किसी के जज़बात के साथ खेलने का हक नहीं है हमने सोचा था बादश्या आपने वादे तोड़ते नहीं माफ कीजिए ये बहाना हमें मन्जूर नहीं इस फैसले को बदलने की सही वज़े बताईए हमने मलिका का ताज किसी और को देने का वादा किया था हमें उसे निभाना है तो आप लाडली बेगम की बात कर रहे हैं जिसमें जरा भी इखलाक नहीं आप एक सियासत की भूकी लड़की को मलिका बनाना चाहते हैं आप अपनी राय जाहिर कीजिए मलिका नूर जहां की नहीं उनके बारे में अदब से बात करो मत भूलो कि तुम बाच्छा से बात कर रहे हो हमारा ये हुक्म है कि तुम लाडली से ही निकाह करो मुल्क की मलिका सिर्फ हमारी पसंद की होगी आपने दुरुस्त फर्माया अगली मलिका आपके पसंद की होगी पर वो हमारी बेगम नहीं होगी, अपनी महबबत के लिए हम शहनशाह होने की ख्वाहिश भी छोड़ते हैं तुम नहीं जानते तुम क्या कर रहे हो, बादशाह होने का मतलब जानते हो जानते हैं, लेकिन बादशाह अगर आप जैसे कमजोर हो, तो हमें उसकी कता ही चाहा नहीं क्या मतलब? हमारे अब्बा ने दुखा दिया क्या? वो एक बार फिर नूर जहां की चाल में फस गए और ये कहकर इंकार कर दिया कि हमारे निकाह के लिए उन्होंने नूर जहां से कोई वादा किया है वो आप से चाहते क्या है? यही कि हम तुम्हें छोड़कर लाडली बेगम से निकाह करें वो नूर जहां की पहली शादी की अउलाद है वो चाहते हैं कि लाडली हम से निकाह करके अगली मलिका बने तो हुर्रम आपने क्या कहा कह दिया अगर वो लाडली को अगली मलिका बनाना चाहते हैं तो हम अगले बादशाह नहीं होंगे हमने वली एहद बनने से इंकार कर दिया अब हम हिंदुस्तान के होने वाले बात्षा नहीं कोई हमें जुदा नहीं कर सकता आपने हमारे लिए हिंदुस्तान का ताज ठुकरा दिया ये तो सिर्फ हिंद का ताज था तुम्हारे लिए हम जन्नत पे ठोकरा सकते हैं ओ खुर्रम, आपकी महबद तो मेरे लिए नायाब है वली एद तो गया, पर तुम्हारा सिपाही वापस आ गया चलो कम से कम अब हमें कोई परेशान नहीं करेगा गलत फहमी में हो मेरी बच्ची, हमें अपने आदमी से खबर मिली है कि लाडली का निकाह शेहनशाह के छोटे बेटे शेहर्यार से तै हुआ है और उसे ही वली आहद बनाया गया है अच्छी बात है, हमें इसे कोई फर्क नहीं पड़ता? फर्क पड़ता है मेरे बच्चे, फर्क पड़ता है उन्हें पता है, सारी फौश तुम्हारे साथ है और पलक जपकते ही वो अगावत में तुम्हारा ही साथ देगी आम अदमी भी तुम्हें अपना आने वाला बाश्चा ही मानता है आवाम हमें प्यार करती है कोई गुनाह तो नहीं इसमें हमारी क्या गलती है बताईए नहीं नहीं है पर नूर जहां जानती है कि शहर्यार कमजोर है और तुम उसे किसी भी वक्त हरा सकते हो बेटे खबरदार रहो बहुत बड़ी साजिश हो रही है तुम्हारे कटल की अबबा ऐसा मत होने दीजी अबबा हम इनके बिन हम मर जाएंगे मेरी बच्ची हम इनकी हिफाज़त दिल और जान से करेंगे ना सिर्फ यह हमारे होने वाले दामाद हैं बलकि यही बाश्या बनने लायक भी हैं यही इस मुल्क को बचा सकते हैं खुर्रम मेरे अजीज तुम हम दोनों ध्यान से सुनों यहां से चले जाओ दूर पहाड़ों पर निकाह कर लो और तब तक वही रहो जब तक हाला ठीक ना हो हम आपकी इज़त करते हैं पर कायर नहीं कि भाग जाएंगे खत्रों से खेलना हमारी आदत है सवाल कायर होने का नहीं है आपकी जिंदेगी स हमारे लिए कुछ भी करेंगे खुदा के लिए अबबाग की बात मान लीजे आप परिशान नहों जैसे आपकी मर्जी है हम सुबह पहाड़ों के लिए निकल जाएंगे कि अब कि अब कि अब कि वहां दर्रे के पास बाक्षा सलामत वह सब्सें उची है सिपाहियों के लिए ठीक है मीलों तक कुछ भी नहीं बस यहां एक सुरक्षा चौकी बना देंगे यह जगह अच्छी है हर तरफ चड़ने की मुश्किल बहतर है बचाव कर सकते है हम महलों में पले बढ़े एशो आराम दालान अवेलिया हमें बांध नहीं पाए पर बुरे भी नहीं लगे उनसे बहुत दिन दूर भी नहीं रह पाए लेकिन फिलाल यहीं घर बनाते हैं आपको एक बहुत बुरी खबर देनी है अलंपना क्या हुआ हुआ है खुर्रम ठीक तो है ना बिल्कुल बिल्कुल ठीक है इतना कि आपकी शिकस्त के लिए बगावत पर उतर आया है आसफ खान ने आपका तक्त पलटने की साजिश की है वो आपको सबक सिखाना चाहते हैं इनकी जुर्रत कैसे हुई जहंगीर को ललकार ने की हम उन्हें कुचल देंगे चाहे हमारा बेटा भी उनमें शामिल क्यों नहों खुर्रम जानता है कि वो आपकी कमजोरी है और आप उसे कभी सजा नहीं दे सकते आलिजा बाप बेटे को सजा नहीं देगा पर बाच्शा दे सकता है हम हिंदुस्तान के शेहन्शा खुर्रम को शाही मुझरिम करार देते हैं उसे गिरफतार करके हाजिर किया जाए पोरण अर्चुमंद फाउज और महावद खान हमें ढूंड रहे होंगे जब तक हम छुपे रहेंगे ठीक रहेंगे शायद हमारी वापसी में कई साल लगए अगर वापसी हुई यह हमारी तक्तीर है तुमहारी भी यही हो ज़रूरी नहीं जब हम आपसे मिले आप सर्फ मामुली सिपाही थे आम आदमी हम आप से मुहबबत करते हैं आपके ओदे से नहीं हमें नूर जहां के लोग कतल भी कर सकते हैं हमें शाही मुझरिम करार दिया गया है बिना किसी कुसूर के आपकी साथ रहने की पीमत अगर गम है तो तो हमें मन्जूर है और आपकी नजरों में हमारे लिए मुहबबत देखना हमारे लिए सबसे बड़ा तोफा है आप हमारे साथ इतने खुश हैं कि आपको खुश भी नहीं कि आपकी हालत कितनी बत्तर है आपका साथ है तो हमें कोई गम नहीं आपके बगेर जिन्दगी मौत से भी बत्तर होगी फिर हमें इंतजार करने की जरा भी जरूरत नहीं अर्जुमंद तुम्हारे अब्बा के पहुंचने का और इंतजार करते हैं वही तुम्हारे हाथ में मेरा हाथ दे यही काईदा है हमें उनकी तुवा चाहिए हमें यकीन है अब्बा किसी मुश्किल की वज़े से अब तक नहीं आये हम पर उनकी दुआएं हैं वो चाहेंगे हम जितना जल्दी हो सके निकाह कर लें जैसे तुम्हारी मरसे मौलवे सहाब रस्म शुरू कीचे कर दो कि आना जुरू की रसीर आमनु बहुत शुरू कर रसीर रामनु जुरू की रसीर रामनु बिल्ल्ही वर्सुलिह वकुत वी रसुलिह लानु फज्यू कवैन आहिदिम रुसलिह वकालू समीना वातैना गुफ्रानक रब्बना वैलेकल मसीर ला युकल्युफ ल्लाहु नफसन इल्ला उस अहालहा मा कसबत वालेहा मक्तसबत आप अर्जुमंद से निकाह कर रहे हैं क्या आपको ये मन्जूर है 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 आली जाँ मलिका साहिबा मलिका नूर जहां ने आपके वालिस सहाब को नजर्मंद कर दिया है कि उन्होंने आप दोनों के लिए दुआएं भेजी हैं उनके वफदार आप तक उनकी फ़बर पहुचाते रहेंगे खुदा अब जान की हिफाज़त करना अब बस वो आपके ही हाथों में हैं फिक्र ना करें हम जान देकर बें उनकी हिफाज़त करेंगे उन्हें कोई दाहा दी है हम नूर जहां को तबाह करके छोड़ेंगे उसने बाप को बेटी से दूर किया बाप और बेटे में दुश्मनी करवाई पतन परस्त को बागी करार दिया खुदा कसम मुसे उसके गुनाहों की सजा मिलेगी उसकी आँखों में वो नूर था बेपस मुहांगत में चूर था हूर जैसी उस महजबी के हुसन का ही ये गुसूर था इश्क की जिन्दा निशानी है ये सदियों पुरानी कहानी है ये ताज महर की बाग जबानी है ये कहानी है ये जी मलकायालिया वो बहुत बड़ा हिलाका है उन्होंने जगे बहुत देखकर चुनी होगी या अलगातार जगे बदल रहे होगे हम सबर करें यही बहतर रहेगा उसकी वापसी सिर्फ बगावत और तबाही लेकर आएगी पर हमें उसे रोक ना होगा हमारे पास आसफ खान है और हमारी फॉज है उन्हें ढूंडते रहो सारे तरीके इस्तिमाल करो सुनो और कभी कभार तो अच्छी ख़बर लेकर आया करो जो हुक मलकाया लिया अर्जुमंद कहां है देखा है उन्हें जी नहीं वो खेमे में ही होंगी इतनी लपरवाई कैसे की वह वह नहीं है जानका आमान हुआली जहां मुझे भूक लगी थी मैं जाकर अभी तलाश क अगर वह नहीं मिली तो दोबारा खाना खाने के लाइट महीं रहोगे कर दोबारा खाने कि का अगर भ्या चाने कोर अन्हें हो भड़ा तो दोबारा खाने को दोबारा है अर्जुमन इस तरह बाहर घोमना खतरनाक है तुम जानती हो हमें घरबार का मुझरिम बताया गया है खुर्रम हम यहाँ ताजा पानी लेने आये थे यह इतना ठंडा और पुर्शुकून है एक बुड़े बावा ने बताया कि इस नहर का पानी तुम्हें सर्दी और जुकाम से निजात दिलाएगा यह लीजिये पर तुम्हें इस तरह नहीं आना चाहिए तुम्हें कुछ हो जा यह ख्याल भी हम बरदाश्ट नहीं कर सकते तुम्हारी जुदाई तो कता ही नहीं है ओ खुर्रम हम बादा करते हैं अब हम अकेले कहीं नहीं जाएंगे कि अब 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 कि अब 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 खुर्रम और अरजुमंत की बहुत प्यारे बच्चे हुए वक्त के साथ-साथ उनकी दोनों बेटे और अंगजेब और दारा चार और छे साल के हो गए खंडरों में रहकर भी वो सब खुशाल जिंदगी जी रहे थे लेकिन किस्मत को उनकी खुशी मनजूर नहीं थी मल्लिका नूर जहां को अभी खुर्रम की वापसी का खौफ था कितने खुबसूरत बच्चे हैं यकिनन किसी उँचे खानदान के लगते हैं गुस्ताखी माफ हुजूर आपका ख्याल गलत है इनके वाले साहुकार है इनके खुशकिस्मत वाले से मिलने की तमन्ना है क्या पता हमें उनसे कुछ खरीद ना हो वो दौरे पर हैं हुजूर और एक हफ़ते बाद ही लोटेंगे बहुत बड़े आदमी होंगे नहीं सरकार वो तो एक मामूली सौधागर है और आप अपना कीम्टी वक्त उन पर जाया मत कीजे हुजूर हमें इतना बेवकूफ समझते हो तुम एक मामूली सौधागर के पास बच्चों के पहरे दार रखने के लिए पैसे नहीं हुआ करते अब अगर बेहतर लग रहा हो तो सच्चाई बताओगे मैंने सब सची बताया है खबरदार उसे चुआतो हमारे अबू तुमें मज़ा चखा देंगे लिकिन यह हमें आपके अबू का नाम नहीं बता रहा हमें मजबूर कर रहा है शायद वो हमारे दोस्त हो हम हिंदस्तान के राजकुमार हैं और हमारे बालिद वली आद्खुर्रम है वाव वाव हमने यही सोचा था ऐसी खुबसूरती और बहादुरी सिर्फ उन्हीं की हो सकती है अगर इन्हें छोड़ दिया मलिका हमें जान से मरवा देंगी इतने सालों की तलाश के बाद मिले है मलिका अपने रिष्टेदारों से मिलकर बहुत खुश होंगी और अब खुर्रम इनकी जान की भीक मांगने वहां आएगा और मलिका के गहर से उसे खुदा ही बचाए अब चलो हमारे बच्चे कहा है हमें उनकी जान का खौफ है फिक्र मत करो वो जल्दी घर लोटेंगे मासूम बच्चों को नुकसान कोई नहीं पहुचाएगा हमारे जानिसार उनकी इफाज़ाद दिलोचान से करेंगे हमारे बच्चे कहा है क्या हुआ मलिका नूर जाने अगवा कर लिया है वह पहरे दारों का करके निशाद के ऊपर खैमे में गए हैं वह चाहते हैं उनकी जिन्दगी के बदले में आप शिकस कबूल करें खुरम हमारे बच्चों को बचाए हम उनके बिना नहीं जी सकते हैं और अपने बेटों को तो अपनी जान से भी कहीं ज्यादा जब तक हम जिन्दा हैं उन्हें कुछ नहीं होगा हम ना सिर्फ उन्हें वापस लाएंगे बलकि नूर जहां के तकते को पलट देंगे झाल जान की खेर चाहते हो तो बताओ हमारे बच्चे कहां है खता माफ सरकार हमसे मलिका साहिबा नहीं ये कुफ्र करवाया है महावत खांब बच्चों को मलिका की पास ले किया है सरकार अब बजाने सरकत के बारे में जानते हैं वो आखरी सांसे ले रहे हैं उन्हें नहीं पता कि मलिका रियाय के साथ क्या कर रही है सच्चाई जाने बगाएर अब जान नहीं जा सकती हमारी गैरहाजरी में आप यह ख्याल रखते हैं अपना हम कितने दिनों बाद मिलें इतनी जल्दी मच जाईए हमें बाफ कर दो हमने तुम्हारे साथ इंसाफ नहीं किया हमारा आखरी वक्त आ गया और तुम्हारे सिवाय किसी को परवा नहीं तुमने यहां आकर जान पर जोखिम उठाया तुम्हारे बीवी बच्चे कैसे हैं अर्जुमंद बहुत परेशान है नूर जहां ने हमारे बच्चों को अगवा कर लिया है उन्हें पता है मैं यहां आऊंगा तो मुझे कतल करवा देंगी वो लाटली को मलिका बनाना चाहती है नूर जहां का यह हुकम मानने की किसने जुरत की क्या वो भूल गए हम अब भी शेहन चाहें नूर जहां को गिरफतूर हम मौत से पहले अपने पोतों से मिलना चाहते हैं और नूर जहां शेहजादे खुर्रम के दरबार में आजिर होगी मलिका यालम आली जहां पहुझ गये कहां है वो बस रास्ते में ही है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हमारे बच्चे कहा है खुर्रम कहा है वो उन्हें कुछ नहीं हुआ मेरे फरिष्टे मुझ्रमों को सजा मिल गई है या अल्ला हमारे बच्चों को बचाने का शुक्रिया हुर्रम हमें बच्चों के पास ले चलिए वो अबबजान के पास है और अबबब कुछी देर के महमान है तुमसे मिलकर दुआ देना चाहते हैं माफी मागना चाहते हैं हमारे अबबा कैसे है वो अभी वजीर आजम है अब सब ठीक है काली रात पीत कई अबबा चाहते हैं वापस दर्बार लौट जाएं पर हम यहां कितने खुश है खुर्रम दोबारा उस चालागी की दुनिया में क्यूं जाएं कितनी भी तकलीफे या मुश्किले आई हूं अब तक हम यहां बहुत खुश रहे हैं फिर हम दोबारा वहां क्यों जाएं खुर्रम जहां हमें साथ रहने तक की इजासत नहीं मिली थी उनका यकीन कैसे करें हम मिन्नत करते हैं खुर्रम हम हमेशा बस यही रहना चाहेंगे यहां हमें खुदा से कई सौगाते मिली हैं खुर्रम हम सिर्फ इतना ही मांगते हैं आपसे हमें पता है पर हमारे मरते हुए अब्बा ने हमारे मुल्क की सियासत समालने की गुजारिश की है हाला कि उन पर न हमारी खुशकिस्मत ही होगी खुर्रम पर आप हमसे वादा कीजिए कि हमारी ये छोटी सी दुनिया कभी नहीं बदलेगी जब तक तुम हमारे साथ हो कुछ नहीं बदलेगा मेरे फरिष्टे चलो अपना फर्स पूरा करें तुम्हें इस फैसले पर मराल नहीं होगा हमें माफ करतो मेरी बच्ची आज से तुम हिंदुस्तान की मलिका हो अब से तुम मुम्तास महल यानि महल की शान कहलाओगी खुरम जी अबबा तुम शाह जहान कहलाओगे दुनिया के शेहन शाह अबबा हम सब यहां आपके साथ हैं चल्दी अच्छे हो जाईए हमें आपकी दुआएं चाहिए हमारी दुआए तुम्हारे साथ अबबा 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 तुम्हारी सारी खताएं मुआफ़ी के काबिल नहीं तुमने हमारे साथ ही नहीं अपनी भतीजी के साथ बे जुल्म किये तुम्हारा फैसला मलिका करेंगी मलिका है आलम मुझे माफ नहीं किया जा सकता तो मेरे लिए सजाय मौत का हुक मुझारी करें तुमने शेहनशा को गलत राय दी, बाप से बेटे को जुदा किया, बेटी को बाप से और बच्चों को माँ बाप से, सच्ची इनसान को बागी करार दिया माफ कर दीजे मुझे, तख्त के लालज में मैं अंधी हो गई थी, मैं इस जिन्दगी से निजात चाहती हूँ, मुझे अपने आप से नफरत हो गई है, अब और बरदाश्ट नहीं कर सकती आँख के बदले आँख हमारे इंसाफ का तरीका नहीं, पर कभी हमने आपको अपना बुजूर्ग माना था, लेकिन दूसरों को सबक देने के लिए हम आपको सजा देते हैं, उम्र कैद की, आप अपने ही कमरे में ताँ जिन्दगी कैद रहेंगी। आप वह कई मलिकाय आलम हैं, हमें आप पर फक्र हैं। मुल्क की रियाया अपने नेक बादशा और मलिका से बहुत खुश थी। मलिका अर्जुमंद दो महिने में दुबारा मा बनने वाली थी। पर वह परिशान थी क्योंकि खुर्रम जंग पर जाने वाले थे। अब तक वह साय की तरह उनके साथ रही थी। खुदा के लिए मत जाये। हम इस हालत में अकेले नहीं रह सकते। अर्जुमंद यह जंग मुल के लिए बहुत जरूरी है। अगर हम नहीं गये तो तुम्हें भी शर्मिंदगी होगी। हमारा बच्चा दो महिनों में आएगा। हम दो हफ्तों में आ जाएंगे। हमें आपकी बहुत याद आएगी। हमें भी तुम्हारी याद आएगी। खूँआए आलिजा आपके लिए मलिका का संदेश है क्या बात है मलिका यालिया आपके पीछे मुहिम पर आई हैं उनके खेमे पास ही है वो जुदा नहीं रहे पाई हम अभी जाकर उनसे मिलेंगे आलिजा आप गिरिफतार भी हो सकते हैं सुबह तक इंतजार करना चाहिए हमें जाना ही ही है पर यह फौच से चुपा कर रखना वरना हमें यहां नहीं देखकर सब घबरा जाएंगे हुर्ण की कोई खबर आई नहीं अभी नहीं मलिका या खुदा क्या हुआ होगा है आपको शहर में रहना चाहिए था मलिका अब आपको शहर में रहना चाहिए था मलिका अब इस हालत में आपका यहां होना ठीक नहीं हमें पता है क्या करना है नहीं उठिये मत मलिका अराम किजिए हमें खुद उन्हें ढूरना चाहिए बहुत दूर है उन्हें जरूर कुछ हो गया होगा वरना वापस आजाते हैं हमें वहां जाना होगा हमें वहां ले चलो नहीं अगर आपने आराम नहीं किया तो आपके और बच्चे के लिए ठीक नहीं होगा अब रास्ता भूल गया है यह दुश्मन का इलागा है दूसरा रास्ता जोनते हैं चलो बादशाह हुजूर की कोई खबर नहीं हो सकता है मारे गये हों यह अखता यह उन्हें कैसे बताओ वैसे ही वो इतनी परेशान है कुछ देरों रुक नहीं सकते च्छे घंटे हो गए उन्हें बताना ही होगा तो क्या कहां उसने चुप क्यों हो तुम जवाब क्यों नहीं देती जवाब क्यों नहीं देती हैं नहीं यह नहीं हो सकता हमारे खुर्रम को कुछ नहीं हो सकता तेर नहीं कर सकते इन्हें लेटा दो जल्दी शुक्रें आप सलामत है रात भर से हम आपको ढूंड रहे थे आलिजा मलिका हुजूर को शहजादी हुई है यह तो अच्छी ख़बर है यह बच्ची वक्त से पहले आ गई है यह अर्जुमंत कैसी है बहुत कमजूर हो चुकी है इस बच्ची को जन्त देने के उनके हालत नहीं थी उनके पास वक्त कम है झालज सकत्रव झालज सकत्व शुक्र है आप महफूज है आप हमें छोड़ कर मत जाओ मत जाओ अपना और पच्चों का हयाल रखियेगा इतनी जल्दी साथ छोड़ दो कर रही हूं ऐसा बत को हमें कोई जुदा नहीं कर सकता नूरे नजर यही तक्दीर है इस पर किसी का जोर नहीं चलता खुदा का शुक्र है मुझे आप की मुखबत मिली आपके साथ पिताए हर पल में हमें जिन्दगी की खुशी मिली हमारे जाने के बाद भी हमारा प्यार आपके साथ रहेगा और वो हर जगे मौझूद रहेगा हम तो जा रहे हैं पर हमारी रूह आपके साथ रहेगी आए खुदा हमारी जान ले ले मुल्क ले ले सब कुछ ले ले पर मेरे फरिष्टे को बचा ले खुदा की यही मर्जी है आप हमें नहीं बचा सकते पर हमारे मौपत की यादगार तो बचा सकते हैं याद है आपने हमारी एक आर्जू पूरी करने का वादा किया था अब वो वक्त आ गया है खुर्रम आखरी सास्तर मैं उसे पुरा करोगा तो हमारी मौपत की खुपसूर्ती और पाखिसकी की एक यादगार बनाईए ऐसी जगे जहां सदियों तक लोग हमारी मौपत को याद करें मौपत को याद को याद को याद को याद करें मौपत को याद करें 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 आलिजा रियाया आपके बारे में परिशान है वो हमारी भी बेटी थी अर्चुमंद रियाया से बहुत प्यार करती थी अगर जिन्दा होती आपको मुल्क से दूर होते देखकर उसे तकलीफ होती उसकी खादिर बाहर निकल लिये माफी चाहते हैं हमने आपकी बेटी खो दी हमारी बेटी खुशकिसमत थी उसे आप जैसा खाविन मिला हाँ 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 आपकी प्याँ हाँ आपकी खुशकिसमत अपकी घुशकिसमत हाँ हाँ ताज को बने 300 साल हो गए पर उसके संकतराश का कोई पता नहीं ताज को बनने में 22 साल लगे अब तेरी तस्वीर ही आँखों में बसके रह गई बिन तेरे होकर ना मुकम्मल जिन्दगी ये रह गई था मेरी किसमत में क्यों तेरे बिन जीना लिखा साल बीटते गए और खुरम्प बज़ुर्ग हो गए मुल्क की सियासत के लिए जंग छिड़ गई हैरानी की बात है कि दो प्यार करने वालों के बच्चे इतने खुखार और मतलब ही निकले खुरम्प दारा को शेहनशा बनाना चाहते थे इसलिए उन्हें गिरफदार करके और अंगजेब के सामने पेश किया गया आपके साथ रहम कैसे करूं जबकि आप अपने चहेते बेटे दारा को शेहनशा बनाना चाहते हैं दारा बहतरीन शेहनशा बन सकता था अर्जुमंद ने ठीक कहा था तरबार वापस जाकर सियासत से मत चुड़िये किस मुसे उसे बताऊंगा हमारे बच्चे कितने खौफनाक बन गए हैं पेटा एक हैसान करो के मुझ पर हमें कतल करवा दो अर्चुमंद रहा देख रही होगी आप हमारे वालिद हैं हम आपको कतल नहीं करवा सकते पर इंसाफ सब के लिए एक ही होता है हम आपको उम्र कहद देते हैं देखो हमारी एक बात मानोगे हमें ऐसी कैद में रखना जहां से हम ताच महल का नजारा करते रहें पेटे आखरी सांस तक जैसा आप चाहें प्रूप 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 अर्चुमंद ये देखकर बहुत खुश होती कि तुम बिलकुल उसके जैसी हो तो हमारी महपत का सही अंजाम हो तुम अपने बोड़े भाप की परचाई हो आपकी खिद्मत में बिताया हर पल हमें नेमत लगता है अपाचान आपके तबिया ठीक नहीं जहां आ रहा हमारी मौत के बाद हमें ताज महल में ही दफनाना अर्चुमंत के पास हम तुमें एक फरिष्टे की कहानी सुनाते है ए खुदा मुझे दे पता मेरे महबूब का ए खुदा मुझे दे पता मेरे महबूब का ए तुझसे ये इलते जा मुझे उसके पास ले जा ए तुझसे ये इलते जा मुझे उसके पास ले जा ए खुदा मुझे दे पता मेरे महबूब का ए खुदा मुझे दे पता मेरे महबूब का ए तुझसे ये इलते जा मुझे उसके पास ले जा ए तुझसे ये इलते जा मुझे उसके पास ले जा भूल सिना जुक थी वह एक परी आसमानी उसकी पाक महाबत थी तेरी महरवानी आखरी एक एहसान कर मुझे यू ना तड़ पा मुझे उसके पास ले जा आखे है नम है गम का धुआ होने लगी है मेरी जाज जुदा रह जाएगी बस यादे यहाँ यादे यहाँ आप एक दूसरे के लिए ही बने थे अबबब अबबब अबबबब अबबब यहाँ हुआ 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 है हुआ हुआ है राहे उल्फत में कही एक हम सफर यू बिछड गया उसने अपनी बुझती हुई रोषन शमा से वादा किया इंतहा में प्यार की एक जूबा बना दिया इश्क की जिंदा निशानी है ये सदियों पुरानी एक कहानी है ये ताज महल की बाग जबानी है ये कहानी है ये निशानी है ये इश्क की जिंदा निशानी है ये सदियों पुरानी एक कहानी है ये ताज महल की बाग जबानी है ये कहानी है ये निशानी है ये दिल से आके एक दिल मिला अल्लाह का करम ही तो था एक दूजे में ही पाने आउन दो दिलों ने अपना खुदा खुशनों माथे दोनों जहां क्या जमीन क्या आसमा इश्क की जिन्दा निशानी है ये सदियों पुरानी कहानी है ये ताज महल की बाग जबानी है ये कहानी है ये निशानी है ये क Circ corrupted वारल ंसरें दो बाग मैरे ये कैंग झार ने लेओने री को उतें जहुआ करें他 सब एक्शना एक दोनों माजम